हेलो बच्चों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। जैसा कि हम सब जानते हैं, मम्मी पापा बच्चों को हमेशा अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं, लेकिन कभी-कभी बच्चे भी बड़ों को कुछ सिखा जाते हैं। आज की इस कहानी में हम कुछ ऐसा ही देखेंगे। तो चलिए शुरू कर। एक गांव में एक गुब्बारे बेचने वाला था। वह गली-गली में जाता और आवाज़ लगाता, गुब्बारे ले लो गुब्बारे, लाल हरे पीले प्यारे प्यारे। गुब्बारे वाले की आवाज़ सुनकर चिंकी और पिंकी दौड़ी दौड़ी आई और गुब्बारे वाले से पूछा, भैया ये बड़ा गुब्बारा कितने का है? गुब्बारे वाले ने कहा, बीस रुपए का। चिंकी ने कहा, दीदी आप यहीं रुको, मैं अभी माँ से पैसे लेकर आती हूँ। और वह घर की तरफ दौड़ गई। दौड़ते समय उसकी पायल गिर गई। गुब्बारे वाले ने पायल देखी और उसे उठाकर पिंकी से पूछा, क्या ये तुम्हारे बहन की पायल है? पिंकी ने कहा, हाँ, और घर की तरफ देखने लगी। उसे तो लग रहा था कब चिंकी पैसे लेकर आए और हम बड़ा सा गुब्बारा ले ले। जब चिंकी कुछ देर तक बाहर नहीं आई तब पिंकी ने कहा, भैया आप यहीं रुको, मैं अभी पैसे लेकर आती हूँ। और वह भी घर की ओर दौड़ गई। लेकिन पायल तो गुब्बारे वाले के हाथ ही में रह गई। जब उसने देखा चिंकी और पिंकी दोनों भी नहीं हैं तो वह पायल लेकर भाग गया। जब चिंकी और पिंकी पैसे लेकर वापस आई तो गुब्बारे वाला तो वहाँ था ही नहीं। तभी चिंकी को याद आया, पायल तो गुब्बारे वाले के पास ही रह गई। दोनों बहनें रोने लगी। रोते रोते दोनों माँ के पास आई। माँ ने पूछा, क्यों चिंकी पिंकी, क्यों रो रही हो? तब दोनों बहनों ने सारी कहानी माँ को सुनाई। माँ ने कहा, आगे से ध्यान रखना, कभी भी किसी अजनबी पर विश्वास नहीं करना। दोनों बहनों ने माँ से माफ़ी मांगी और वे खेलने के लिए बाहर चली गई। पायल लेकर गुब्बारे वाला घर आया और उसने अपनी बेटी को आवाज़ लगाई, सुमन, ओ सुमन, जल्दी बाहर आओ। बाबा की आवाज़ सुनकर सुमन दौड़ी आई और पूछा, क्या हुआ बाबा? देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। क्या है बाबा? गुब्बारे वाले ने पायल सुमन के हाथों में रख दी। पायल देखकर सुमन ने पूछा, बाबा ये तो बहुत महंगी है, ये आप कहाँ से लाए?
तुझे क्या करना है सुमन, बस तू इसे रख ले। नहीं नहीं बाबा, पहले आप मुझे बताओ ये आप कहाँ से लाए? तब गुब्बारे वाले ने सारी कहानी सुमन को सुनाई। तब सुमन ने कहा, बाबा आप तो हमेशा कहते थे कभी किसी की चीज़ उससे बिना पूछे नहीं लेनी चाहिए, और आज आप ही यह महँगी पायल उनसे बिना पूछे लेकर आ गए। मैं ये पायल नहीं रख सकती, हम कल ही जाकर ये पायल वापस कर देंगे। सुमन की बातें सुनकर गुब्बारे वाले को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने सुमन से कहा, हाँ सुमन, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, हम कल ही जाकर ये पायल वापस कर देंगे। अगले ही दिन सुमन और उसके बाबा चिंकी और पिंकी के घर गए। सुमन ने घर का दरवाज़ा खटखटाया। दरवाजे की आवाज़ सुनकर चिंकी और पिंकी की माँ वहाँ आई और पूछा, क्या है बेटा, तुम्हें किससे मिलना है? तब सुमन ने चिंकी और पिंकी की माँ को पायल दिखाई। पायल देखकर चिंकी और पिंकी की माँ ने पूछा, तुम्हें ये पायल कहाँ से मिली? तब सुमन ने सारी कहानी माँ को बताई और उनसे माफ़ी मांगी। यह सुनकर गुब्बारे वाला भी वहाँ आया और उसने चिंकी और पिंकी की माँ से माफ़ी मांगी और बताया किस तरह उसकी छोटी सी बच्ची ने उसकी आँखें खोल दी। चिंकी और पिंकी की माँ सुमन की समझदारी और ईमानदारी को देखकर आश्चर्यचकित रह गई और उसने गुब्बारे वाले को फिर से ऐसा ना करने की सलाह दी। गुब्बारे वाले ने फिर से एक बार चिंकी और पिंकी की माँ से माफ़ी मांगी और दोनों अपने घर को चल दिए।